हेलो गाइस, वेलकम बैक। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, आप थंबनेल देख के आए होंगे, ठीक है। तो आज हम उन MCQs की बात करेंगे, लेकिन MCQs की बात करने से पहले गाइस मैं आपको यहाँ पे एक दो चीज़ें यहाँ पर आपको बताना चाहता हूँ कि कल जो गाइस हमारा यहाँ पर मॉक टेस्ट हुआ था, ठीक है, कल जो हमारा यहाँ पे मॉक टेस्ट हुआ था, मैं इस चीज़ से बहुत, आप मानोगे कि मैं परेशान ही हूँ, दुख भी है मुझे इस चीज़ का कि गाइस हमने यहाँ पर कल आपको एक टेस्ट प्रोवाइड किया था MCQs, उसमें हमने मैंने बताए थे MCQ सोसाइटी कम्युनिटी एसोसिएशन के MCQs थे, ठीक है, जो सिर्फ यहाँ पे 121 बच्चों ने यहाँ पर गाइस, बहुत ही मुझे दुख हो रहा है, सिर्फ 121 बच्चों ने यहाँ पर ये MCQs अटेम्प्ट किए हैं। तो हमारे पास जब जबकि एक से डेढ़ हज़ार बच्चे डेली हमारी वीडियोस देखते हैं, लेकिन उनमें से सिर्फ 121 बच्चों ने ही इस टेस्ट को अटेम्प्ट किया है। मैं बताता हूँ अटेम्प्ट क्यों नहीं किया है, क्योंकि ये फ्री है, क्योंकि ये फ्री है। अगर ये पेड होता, अगर ये पेड होता तो अगर जिन अगर 2000 बच्चों ने भी इस हमारा पेड कोर्स खरीदा होता ना, तो 2000 के 2000 बच्चों ने भी यहाँ पर आके इस टेस्ट को अटेम्प्ट करना था। यहाँ पे ये 121 ये जो आप नंबर देख रहे हैं ना, यहाँ पे पता कितना होता है, 2000, ठीक है। तो हमारी गलती है, खैर कोई बात नहीं, आपके ये आप पे डिपेंड करता है, आप हमारे MCQs दो ना दो, आप हमारे जो टेस्ट दो ना दो, हमें फ़र्क नहीं पड़ता, ठीक है। इसका जो आपको रिव्यू जो मिलेगा, ठीक है, जिन बच्चों ने भी दिया, ठीक है, तो उनको जो इसका रिव्यू है वो मैं आ, अगली वाली वीडियो जो होगी मेरी उसमें प्रोवाइड कर दूंगा, क्योंकि कल थोड़ा दिन मैं बाहर रहा, उसकी वजह से आपको इस वीडियो का रिव्यू नहीं आ पाया। हम थोड़ा बाहर आउटिंग पे गए हुए थे, टाइम नहीं मिल पाया मुझे। तो 121 बच्चों ने किया, अच्छी बात है। तो एवरेज जो इसके मार्क्स रहे 10.54 मार्क्स रहे हैं। अब तो ये कहाँ पर टेस्ट दिया है, ठीक है, जो बच्चे यहाँ पर नए देख रहे हैं तो उनको मैं बता दूं कि ये टेस्ट उन्होंने कहाँ पर दिया है। तो भाई ये टेस्ट उन्होंने दिया है हमारी एंड्रॉयड एप्लीकेशन पर, ठीक है। एप्लीकेशन का लिंक आपको हमारे टेली हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में विजिट कीजिए, वहाँ पर आपको हमारा जो एप्लीकेशन का लिंक है, ठीक है, वो मिल जाएगा, वहाँ से जाकर एप्लीकेशन डाउनलोड कीजिए, ठीक है। तो नेक्स्ट संडे नेक्स्ट संडे फिर से हमारा एक टेस्ट होगा, and get ready for that, ठीक है। तो देखते हैं आज की वीडियो हम क्या बात करने वाले हैं।
चलते हैं हमारी वीडियो की तरफ। हमारी वीडियो है आज की गाइस, हम यहाँ पे बात करने वाले हैं MCQs हैं हमारे सोशल नॉर्म्स के, ठीक है। इन MCQs के बारे में इस वीडियो में बात करेंगे। तो गाइस हमारी क्लासेस चल रही हैं JKSSB social welfare supervisor के लिए। तो Telegram Channel आप हमारी PDFs के लिए गाइस यहाँ पर ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। तो शेड्यूल है हमारी क्लासेस का, जो आपको MCQs क्लासेस डेली यहाँ पर मैं प्रोवाइड करता हूँ दस बजे, ठीक। और जो थियरी क्लासेस यहाँ पे रहती है वो शाम को छः बजे आपको मिल जाती है संजय सर के द्वारा। तो आप फ्री टेस्ट के लिए आप हमारी एंड्रॉइड एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। खैर मैंने आपको बता ही दिया कि आप कितने इंटरेस्टेड हो हमारे इन टेस्ट में, नो इश्यू। हम जो बच्चे इंटरेस्टेड हैं तो उनके लिए तो क्लासेस प्रोवाइड करें। तो आज की वीडियो का हमारा है पहला क्वेश्चन के what are social norms. Social norms क्या होते हैं? ऑप्शन है आपके सामने, established laws in a society, unwritten rules guiding behaviour, personal beliefs और रिलीजियस डॉक्ट्रिन्स। तो गाइस सोशल नॉर्म्स क्या होते हैं? सोशल नॉर्म्स होते हैं हमारे पास जो अनरिटन, अनरिटन, ठीक है, ये रिटर्न में आपको कहीं नहीं मिलेंगे। Unwritten rules guiding behaviour, social norm sir ने यहाँ पे आपको लेक्चर पढ़ाया हुआ है, ठीक है। आपके आई बटन पे यहाँ पे जो हमारी प्लेलिस्ट है वो भी शो हो रही होंगी, आप उनको जाकर यहाँ से देख सकते हैं, ठीक। तो सोशल नॉर्म क्या होता है? एक अनरिटन रूल्स और एक्सपेक्टेशंस होती हैं, ठीक है, जो हम एक सोसाइटी में किसी एक बिहेवियर को यहाँ पर गाइड करता है कि किस तरीके से आपने यहाँ पर काम करना है, ठीक है। They dictate what is considered acceptable और appropriate within a particular cultural context, ठीक है। ये हमें बताता है कि क्या चीज़ यहाँ पे एक्सेप्टेबल है, क्या अप्रोप्रिएट है हमारे पर्टिकुलर कंटेक्स्ट में अगर हम बात करें, ठीक है। तो हमारी वीडियो का जो अगला क्वेश्चन है guys, that is which term describes the process of learning and adopting social norms. ऐसी कौन सी टर्म्स है जो डिस्क्राइब करती है process of learning and adopting social norms, ठीक है। अकल्चरेशन, एसिमिलेशन, ठीक है, एनकल्चरेशन या इंटीग्रेशन, ठीक है। तो ऐसी कौन सी टर्म है जो डिस्क्राइब करती है कि आप उस प्रोसेस को डिस्क्राइब करती है जिससे हम लर्न करते हैं और सोशल नॉर्म्स को अडॉप्ट करते हैं, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का आंसर कीजिएगा तो जल्दी से। चलिए इस क्वेश्चन का आंसर है यहाँ पर option number C, that is enculturation, ठीक है। इनकल्चरेशन होता क्या है? Enculturation refer to the process, एक ऐसा प्रोसेस है जिससे इंडिविजुअल जो है लर्न करते हैं, ठीक है, और किसको लर्न करते हैं? जो वैल्यूज हैं, जो बिलीव्स हैं, सोशल नॉर्म्स हैं उनके कल्चर के, उन सब चीज़ों को लर्न करते हैं, ठीक है, और उनको अडॉप्ट भी करते हैं। तो गाइस यहाँ पे बताइएगा, आई वुड बी हैप्पी फॉर दोज जिन्होंने यहाँ पर हमारा टेस्ट दिया, ठीक है, क्योंकि एक टेस्ट बनाने में मुझे दो घंटे लगते हैं। कितने घंटे लगते हैं? दो घंटे लगते हैं सिर्फ थर्टी क्वेश्चंस का आपका यहाँ पे टेस्ट बनाने में ना मुझे दो घंटे लगते हैं। अगर आप इंटरेस्टेड ही नहीं हो तो मैं टेस्ट किस लिए बनाऊँ, ठीक है, I will not make test again. Okay, तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे देखते हैं। तो बताइएगा किस किस ने यहाँ पर हमारा ये टेस्ट अटेम्प्ट किया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what happens when someone violates a social norm. उस वक्त क्या होता है जब कोई हमारे सोशल नॉर्म, सोशल नॉर्म, ठीक है, सोशल नॉर्म, हमारे सोशल नॉर्म जब कोई बंदा वायलेट करता है उस वक्त यहाँ पे क्या चीज़ होती है? Legal action is taken immediately, immediately उसके अगेंस्ट लीगल एक्शन होता है। दे फेस सोशल सैंक्शन और disapproval, they received a reward. Social sanction या डिसअप्रूवल उनको वहाँ पे मिलता है या उनको रिवार्ड मिलता है या उनको उस नॉर्म से एग्जेम्प्ट किया जाता है। देखिए गाइस ये क्या है, ये हमारे कहीं भी लिखे हुए नहीं है। अगर उस, अगर आप सोशल जो नॉर्म है उसको वायलेट करते हो उस वक्त क्या होता है, उनको यहाँ पे एक सोशल सैंक्शन या डिसअप्रूवल उनको वहाँ पे फेस करना पड़ता है। सोशल नॉर्म को वायलेट करने से क्या होता है, often leads to social sanction, उनके ऊपर एक कुछ सोशल सैंक्शन लगा दी जाती है, ठीक है, which can range from disapproval to ostracism depending on the severity of the violation and the cultural context. Okay, उस वक्त उसको सोशल सैंक्शंस यहाँ पर लगा दी जाती हैं उस इंसान के ऊपर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा यहाँ पे, which theory explain how individual conform to social norms due to a desire for acceptance and approval. कौन सी थ्योरी एक्सप्लेन करती है कि individual, how individual conform to social norm, individual social norm किस तरह कंफर्म करते हैं due to a desire for acceptance and approval, ठीक है, जो उनकी अप्रूवल और एक्सेप्टेंस की डिजायर होती है, ठीक है, उसके, उसके कारण वो किस तरह से इंडिविजुअल सोशल नॉर्म्स को कंफर्म करते हैं। एक उसको हम सोशल, अ, किस नाम से जानते हैं, social exchange theory, social learning theory, social identity theory और नॉर्मेटिव सोशल इन्फ्लुएंस। तो गाइज यहाँ पर इस क्वेश्चन का जो आंसर होने वाला है, इस क्वेश्चन का आंसर है ऑप्शन नंबर डी, ठीक है, normative social influence. Normative social influence, normative social influence होता क्या है, सजेस्ट करता है that individual conform to social norm, वो सोशल नॉर्म को मानता है to gain acceptance and approval from others, ठीक है, एक्सेप्टेंस और अप्रूवल दूसरों से वहाँ पर लेना पड़ता है, avoid rejection and social isolation, ठीक है, वहाँ पे, अ, इसलिए उनको उन क्या करता है, उन जो वहाँ पे सोशल नॉर्म बने होते हैं, ठीक है, जो वहाँ पर सोशल नॉर्म बने होते हैं उनको इसलिए यहाँ पर, उनको इसलिए एक्सेप्ट करता है। किस लिए एक्सेप्ट करता है? ताकि उसको सोशली आइसोलेट ना किया जाए, उसको सोशली आइसोलेट ना किया जाए, ठीक है, ओके। तो अगर आपने ये इसका थियोरेटिकल पार्ट नहीं देखा है, आई वुड सजेस्ट कि फर्स्ट ऑफ ऑल आप इसका थियोरेटिकल पार्ट देख लो, जो कि आपका यहाँ पर संजय सर ने बहुत अच्छे से आपको इस चीज़ को यहाँ पर डिस्क्राइब किया है, समझाया है, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपने हमारे नेक्स्ट और प्यारे क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, which of the following is an example of a descriptive social norms. Descriptive social norm की एग्जांपल आपको यहाँ पे बतानी है। डिस्क्रिप्टिव सोशल नॉर्म होता क्या है? Holding the door open for someone, wearing formal attire at a wedding, not taking loudly in a live, not sorry, not talking loudly in a library, respecting elders. Descriptive social norm क्या होते हैं? आपको ऑप्शन दिए हैं चार, आपको बताना है इसका आंसर क्या है। तो इसका जो गाइस आंसर है, डिस्क्रिप्टिव सोशल नॉर्म में आता है कि जब आप कहीं लाइक आप कहीं लाइब्रेरी में पढ़ने जाते हो, ठीक है, आप मुझे कमेंट कीजिए कि लाइब्रेरी कौन कौन गया है आज तक, ठीक है। लाइब्रेरी जाके आप जाओगे ना, वहाँ का जो इन्वायरमेंट होता है ना, इट्स वेरी पीसफुल, बहुत मज़ा आता है पढ़ने में लाइब्रेरी में, ठीक है। तो ज़ोर से बात ना करना लाइब्रेरी में, उसे हम डिस्क्रिप्टिव सोशल नॉर्म बोलते हैं। Descriptive norms describe behaviour that are commonly practice, जो कॉमनली यहाँ पे प्रैक्टिस की जाती है या उसको पर्टिकुलर सिचुएशन में उस चीज़ को एक्सेप्ट किया जाता है, ठीक है। जैसे कि साइलेंस मेंटेन करना लाइब्रेरी में, ठीक है, डिस्क्रिप्टिव नॉर्म्स जिसको सब लोग मानते हैं, जो कॉमनली चीज़ मानी जाती है उसे हम बोलते हैं descriptive norm. Okay, next question है in group favouritism. In group favouritism is an example of proxemics, ethnocentrism, social facilitation and reciprocity, ठीक है। तो इन ग्रुप फेवरेटिज्म एक एग्जाम्पल है किस चीज की? एंथोसेंट्रिज्म, ठीक है। एंथोसेंट्रिज्म होता क्या है? Ethnocentrism involves favouring one's own group, favouring one's own group, किसी एक के अपने ग्रुप को फॉलो करना या उसको कल्चर को फेवर करना और अदर्स, ठीक है। जो दूसरे के यहाँ पे रूल्स होंगे, ठीक है, उनको फॉलो ना करना, बल्कि इन्वॉल्व्स फेवरिंग वंस ओन, अपने ही ग्रुप को, वंस ओन ग्रुप आर कल्चर, अपने ही ग्रुप को या कल्चर को फेवर करना ओवर अदर्स, जो दूसरों का कल्चर है उसको फॉलो नहीं करना, leading to biases और प्रेजुडाइसेस अगेंस्ट आउट ग्रुप, ठीक है। जिससे यहाँ पर क्या, जिसकी, जिसके, जिसके कारण से क्या होता है यहाँ पे, इसके क्या कारण बन जाते हैं, बाइसेस और प्रिजुडाइसेस यहाँ पर बन जाती हैं जो दूसरे वहाँ पर ग्रुप्स होते हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पर। अगर गाइज आपको यहाँ पे जो हमारे एमसीक्यूज उनकी समझ नहीं आ रही है तो उसके लिए आपको यहाँ पर हमारी जो थ्योरेटिकल जो पार्ट की वीडियो है वो आपको देखनी होगी। थ्योरेटिकल पार्ट की आपको वीडियो देखनी होगी, ठीक है। वो आपको कहाँ से मिलेगी, हमारी प्लेलिस्ट आई बटन पे शो हो रही होगी वीडियो के बीच में, तो उसको जाकर पूरे लेक्चर्स देख लेना। I think lecture number 11 होगा, ठीक है, लेक्चर नंबर 11 देख लेना। क्वेश्चन नंबर 7 है, Which theory suggests that individual adjust their behaviors based on the perceived actions of others in a given situation? कौन सी थ्योरी ये बताती है कि इंडिविजुअल जो है उनके बिहेवियर को एडजस्ट कर लेते हैं based on the perceived action of other, जो दूसरों के वहाँ पे उनको एक्शन देखने को मिलते हैं किसी सिचुएशन में, उस थ्योरी को आप क्या बोलते हो? Social learning theory, social exchange theory, social identity theory या प्लूरलिस्टिक इग्नोरेंस। उसे हम बोलते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं? अगर आपने हमारी वीडियो देखी है थ्योरी की तो आप जल्दी से क्वेश्चन का आंसर कर देंगे। उसे हम बोलते हैं गाइस प्लूरलिस्टिक इग्नोरेंस। क्या बोलते हैं? प्लूरलिस्टिक इग्नोरेंस होती क्या है, ये कब होती है? When individual privately reject a norm, जब एक इंडिविजुअली, इंडिविजुअल प्राइवेटली किसी नॉर्म को रिजेक्ट कर देता है but believe that others accept it, वो तो उस चीज को क्या कर देता है, उस नॉर्म को रिजेक्ट कर देता है, लेकिन इस चीज पर भी यकीन करता है, इस चीज पर भी यकीन करता है कि दूसरे उस चीज को क्या करते हैं, एक्सेप्ट करते हैं, ठीक है। मान लिया, इसको बोलते हैं pluralistic ignorance. Okay, next question है, conformity to social norms is often reinforced through. जो सोशल नॉर्म को कंफर्म करना, ठीक है, इसको अक्सर जो इसको रीइंफोर्स किया जाता है किसके जरिए? पनिशमेंट के जरिए, रिवॉर्ड्स के जरिए, ऑस्ट्रेसिज्म के जरिए या सोशल अप्रूवल के जरिए। तो गाइस कन्फर्मिटी अगर सोशल नॉर्म्स की अगर करनी है तो यहाँ पर सोशल अप्रूवल के जरिए ही यहाँ पर होती है, ठीक है। आप उसको पनिशमेंट नहीं कर सकते, आप उसको रिवार्ड नहीं कर सकते, आप उसको ऑस्ट्रेसिज्म नहीं कर सकते। जानते हैं ऑस्ट्रेसिज्म होता है क्या? ऑस्ट्रेसिज्म का मतलब होता है गाइस, लिख लेना, exclusion from, exclusion from a society or group, ठीक है, सोसाइटी या ग्रुप से एक्सक्लूड कर देना, उसे बोलते हैं ऑस्ट्रेसिज्म। ओके, तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which term Describes the set of behaviours, beliefs and values that a society considers appropriate for individual based on their biological sex. कौन सी ऐसी टर्म है जो ये बताती है, ये set, set of behaviours, beliefs and values, उन बिहेवियर्स को, उन बिलीफ्स को और उन वैल्यूज को यहाँ पे डिस्क्राइब करती है that a society consider appropriate, जो सोसाइटी मानती है कि जो इंडिविजुअल के लिए अप्रोप्रिएट है, किसके बेस पर, उनके बायोलॉजिकल सेक्स के बेस पर। बायोलॉजिकल सेक्स क्या होता है, ठीक है, अब मुझे कमेंट बॉक्स करके बताएँगे कि बायोलॉजिकल सेक्स क्या होता है। सिंपल है यार, मेल और फीमेल को ही बोलते हैं, ठीक है। क्या पूछना है, मेल और फीमेल जो होता है ये बायोलॉजिकल सेक्स होता है। ऑप्शन है आपके सामने, gender roles, social hierarchies, cultural norms, ethical guidelines, ठीक। तो इस क्वेश्चन का आंसर है गाइस हमारे पास ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। जेंडर रोल्स, जेंडर रोल्स ये सोसाइटल एक्सपेक्टेशन होती हैं रिगार्डिंग बिहेवियर्स क्या है, एटीट्यूड क्या है और एक्टिविटीज कौन सी कौन सी यहाँ पर होनी चाहिए इंडिविजुअल की, उनके जेंडर के बेस पर, उसे हम बोलते हैं जेंडर का क्या रोल होना चाहिए। तो गाइस देखिए, जो भी आपके डाउट्स हैं, जो भी आपके डाउट्स हैं, ठीक है, तो हमने एक चैट ग्रुप बनाया हुआ है, ठीक है, चैट ग्रुप बनाया हुआ है हमने टेलीग्राम पे, Jupiter Classes चैट करके होगा, ठीक है, Jupiter Classes चैट करके होगा, ठीक है, वहाँ पे रिक्वेस्ट डाल देना, मैं एक्सेप्ट कर दूँगा। जो भी आपके डाउट्स रहते हैं, ठीक है, एक तो वहाँ पे खुद ही बच्चे आपके डाउट्स क्लियर कर देंगे। अगर आपके डाउट्स क्लियर नहीं होंगे तो हमारी एक क्लास वीकली रहती है जहाँ पे मैं आपके डाउट क्लियर करता हूँ, ठीक है। जो भी डाउट होगा वीडियो के नीचे नहीं डालना, कमेंट में नहीं डालना, बल्कि आप उस ग्रुप में क्या करेंगे, अपने डाउट्स शेयर कर देंगे, ठीक है, ओके। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, question number ten, the bystander effect. जो बाईस्टैंडर इफेक्ट है ये किस चीज को कहा जाता है? The tendency for people to conform to social norms in a group setting, ठीक है, लोगों की टेंडेंसी एक सोशल नॉर्म को कन्फर्म करें किसी, किसी ग्रुप की सेटिंग में। और दूसरा है the decrease in personal responsibility, personal responsibility का कम होना, and willingness to help in the presence of other, ठीक है, तो तैयार रहना हमेशा हेल्प करने के लिए दूसरों की प्रेजेंस में। The influence of cultural, culture on individual behaviour, individual के बिहेवियर का कल्चर का असर। The impact of social media on social norms, ठीक है, सोशल मीडिया का सोशल नॉर्म पे इम्पैक्ट, ठीक है। तो बाईस्टैंडर इफेक्ट किसको बोलते हैं, तो इसका जो answer that is option number B, ठीक है। बाईस्टैंडर इफेक्ट होता क्या है, ठीक है, जो पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको कम कर देना और हमेशा दूसरों की प्रेजेंस में दूसरों की मदद करने के लिए यहाँ पर तैयार रहना, ठीक है। बाईस्टैंडर इफेक्ट अकर्स, ये तब होता है when individual are likely less to intervene और offer help in an emergency, ठीक है, जब इंडिविजुअल है are less likely to intervene, वो कभी भी इंटरवीन नहीं करते हैं, लेसली लेस लाइकली टू इंटरवीन और ऑफर हेल्प या हेल्प इन एन इमरजेंसी, ठीक है, इमरजेंसी में सब चीज़ें नहीं करते हैं व्हेन अदर्स आर प्रेजेंट, जब दूसरे वहाँ पर प्रेजेंट रहते हैं तब अपनी पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी को कम करते हैं, assuming someone else will take action. एक ही सिंपल है जो बाई स्टैंडर अफेक्ट है, ठीक है, समझिएगा बाई स्टैंडर अफेक्ट क्या है, हम्म, एग्जाम्पल बताऊँगा, ठीक है। एक इमरजेंसी है, ठीक है, एक इमरजेंसी है, ये एक आदमी है, ठीक है, एक आदमी है, ठीक है, ये इमरजेंसी आ रही है तो यहाँ पे कुछ और आदमी भी प्रेजेंट है, कुछ और आदमी भी प्रेजेंट है, चलो लड़कियाँ भी प्रेजेंट रहेंगी, ये गुत्ते बना दी लड़कियों की मैंने, ठीक है, ठीक है, लड़कियाँ भी, बाकी लोग भी यहाँ पर प्रेजेंट हैं, ये एक आदमी है, ठीक। किसी की इमरजेंसी आई तो इस आदमी ने देखा कि यहाँ पे इमरजेंसी आई तो यहाँ पे कुछ और लोग भी प्रेजेंट हैं, इसने सोचा कि मैं यहाँ पर नहीं जाऊँगा, ये यहाँ पे जाके इंटरवीन नहीं करेगा, ठीक है, ये इंटरवीन नहीं करेगा, ये कहता है, ये सोचेगा कि ये, ये सोचेगा कि ये बाकी लोग यहाँ पर प्रेजेंट हैं, यही इस काम को करेंगे, यही इस इमरजेंसी में क्या करेंगे, उस, उस आदमी की हेल्प करेंगे, तो ये इसने अपने आप को बाई स्टैंड कर लिया, ठीक, सिंपल है, इसने अपने बाई स्टैंड कर लिया, इसने अपनी जो पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी थी उस इमरजेंसी को लेकर वो इसने खत्म कर दी, ठीक है, बहुत ईजी था। चलिए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which type of norm refers to the expected behaviors within a specific group or a community? कौन सी टाइप का नॉर्म है जो ये बताता है to the expected behaviour within a in a specific group. Expected behaviour को कौन सा नॉर्म यहाँ पे रेफर करता है किसी एक स्पेसिफिक ग्रुप या कम्युनिटी में? फोकवेज, मोर, टैबूज या हमारा सब कल्चरल नॉर्म्स। इस क्वेश्चन का जो आंसर है that is option number D, that is sub cultural norm, ठीक है। सब कल्चरल नॉर्म होते क्या है? ये वो नॉर्म है जो हमारे स्मॉलर ग्रुप्स में यहाँ पे पाए जाते हैं या सब कल्चर्स में हमारे यहाँ पर पाए जाते हैं, that may differ from the broader societal norm, ठीक है, जो हमारे सोसाइटी के ब्रॉडर नॉर्म्स होते हैं, ठीक है, उससे यहाँ पर ये अलग होता है, उसे हम बोलते हैं सब कल्चरल नॉर्म, ठीक है। ओके, तो बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा फोकवेज क्या होता है? तो गाइस फोक अभी तक पढ़ा नहीं है, चलिए क्वेश्चन आ गया तो कर लीजिएगा, ठीक है। फोकवेज क्या होता है? फोकवेज का आपका एक पूरा टॉपिक है, कंप्लीट तरीके से पढ़ाया जाएगा। और फोकवेज होते क्या है? Strictly enforced social norms, norms that carry moral significance, informal norms or customs या extreme violation of social norms. तो गाइस फोकवेज होते क्या हैं?
फोकवेज होते हैं हमारे इनफॉर्मल नॉर्म्स और कस्टम्स, ठीक है, जो कुछ इनफॉर्मल नॉर्म्स हैं, फॉर्मल और इनफॉर्मल का पता ही है ना आपको, डिफरेंस पता ही होगा, होना ही चाहिए, ठीक है, आप ग्रेजुएट हो। इनफॉर्मल नॉर्म्स और कस्टम उसे हम कहते हैं folkways. Folkways are informal norms और custom that guide everyday behaviour, जो हमारे एवरीडे के बिहेवियर को गाइड करता है। They are less serious and have less severe consequences, ये बहुत ही क्या बोलते हैं, कम सीरियस माने जाते हैं, ठीक है, और इसके कॉन्सिक्वेंसेज जो हैं वो भी बहुत ही कम देखने को मिलते हैं। अगर आप इसको वायलेट भी कर दोगे, अगर आप जो हमारे फोकवेज हैं उन्हें अगर आप वायलेट भी कर दोगे तो आपको उसके ज़्यादा कोई कॉन्सिक्वेंसेज देखने को नहीं मिलेंगे, ठीक है। Well as compare to mores, तो मोर्स के क्या है, मोर के कॉन्सिक्वेंसेज देखने को मिलेंगे, तो मोर्स भी आप पढ़ोगे, ठीक है, अभी हमारा टॉपिक आया नहीं है, जैसे ही ये बाकी टॉपिक कंप्लीट हो जाएँगे तो मोर्स भी आप पढ़ने वाले हो, ठीक है। तो बढ़ते हैं अपने आज के प्यारे क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन थर्टींथ क्वेश्चन है, Which theory emphasizes that individuals adjust their behavior to achieve a balance between personal desires and social expectations? तो कौन सी थ्योरी है जो ये बताती है कि इंडिविजुअल उनके बिहेवियर को एडजस्ट कर देते हैं, किसके लिए एडजस्ट करते हैं, एक बैलेंस बनाना होता है उनको पर्सनल डिजायर के बीच में और जो सोशल एक्सपेक्टेशन के बीच में एक बैलेंस बना के रखना, ठीक है, सोशल के बीच में, और यह हमारा आ गया सोशल एक्सपेक्टेशन, तो यह होती है पर्सनल डिजायर, इन दोनों के बीच में बैलेंस बनाने, बनाकर रखना, आप बिहेवियर को एक एडजस्ट करना, इन दोनों के बीच में बैलेंस बनाकर, उस थ्योरी को क्या कहते हैं? Social exchange theory, social learning theory, cognitive dissonance theory या इक्विटी थ्योरी। तो इस क्वेश्चन का आंसर जो होने वाला है that is your option number A, social exchange theory, ठीक है। अब सोशल एक्सचेंज थ्योरी होती क्या है थोड़ा सा एक्सप्लेन कर लेते हैं। Social exchange theory posits that individual engage in behavior that maximize reward and minimize costs in social interaction, balancing personal desires with societal expectation. अगर मतलब समझ लेते हैं कि सोशल एक्सचेंज थ्योरी ये बताती है कि इंडिविजुअल, इंडिविजुअल का बिहेवियर जो होता है that individual engage in behaviour, individual जो होता है बिहेवियर में क्या हो जाता है, एंगेज हो जाता है, दैट मैक्सिमाइज रिवार्ड, उससे उसके रिवार्ड जो होते हैं वो बढ़ जाते हैं, and minimise cost in social interaction, और उसकी जो मिनी और जो उसकी कॉस्ट होती है वो सोशल इंटरेक्शन में कम हो जाती है, जिससे क्या होता है उसकी पर्सनल डिजायर्स सोशल एक्सपेक्टेशन के साथ बैलेंस में हो जाती है, उसे हम बोलते हैं सोशल एक्सचेंज थ्योरी, ठीक। तो मुझे पता है कि अगर आप तुक्का लगाते हैं ना, इसका क्या आप, आप लगाते इक्विटी थ्योरी, लगाते कि नहीं लगाते, कमेंट करना, ठीक है, कमेंट करना कि आप इसका आंसर इक्विटी थ्योरी लगाते या नहीं लगाते। जो बच्चे इसके आंसर इक्विटी थ्योरी लगाते हैं ना, कमेंट करना फिर हम इसका आंसर इक्विटी थ्योरी ही लगाते, ठीक है, ओके।
चलिए चलते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Cultural relativism emphasizes, cultural relativism क्या बताता है? The superiority of one's culture over other, understanding a culture within its own context, enforcing global cultural norms, rejecting all cultural practices. तो कल्चरल रिलेटिविज्म क्या चीज़ हमें यहाँ पर बताता है? तो ऑप्शंस आपको मैंने बता दिए कि एक, एक कल्चर की सुपीरियरिटी दूसरे के ऊपर, या एक कल्चरल को इसके अपने कंटेक्स्ट में समझना, या इन्फोर्स करना जो ग्लोबल, ग्लोबल कल्चरल नॉर्म्स है उनको इन्फोर्स करना, या जि-, जितने भी कल्चरल प्रैक्टिस हैं उसे रिजेक्ट करना। तो कल्चरल रिलेटिविज्म गाइस हमें बताता है कि अपने जो अपना कल्चर है, ठीक है, अंडरस्टैंडिंग अ कल्चर, जो भी उसके अंदर है उस कल्चर में जो भी चीज़ें हैं उनको समझना, विद इट्स ओन कंटेक्स्ट, इसके अपने कंटेक्स्ट में कल्चर को समझना। Cultural relativism involves understanding and evaluating a culture, understand करना और कल्चर को इवेलुएट करना, culture based on its own values, इसके अपनी जो कल्चर के अपनी वैल्यूज हैं उनको अंडरस्टैंड करना, उनको इवेलुएट करना, उनको समझना, ठीक है, बिलीफ्स को समझना और प्रैक्टिसेस को समझना, rather than imposing external standard. ये नहीं कि उसे उस, उस कल्चर में लाके कुछ बाहर वाले स्टैंडर्ड इम्पोज करना, ठीक है, उसे हम कल्चरल रिलेटिविज्म नहीं कहेंगे, बल्कि जो उसके अपने स्टैंडर्ड्स होंगे, जो उसके अपने रूल्स होंगे, वही यहाँ पर चलाना, ठीक है, ओके। चलिए तो बढ़ते हैं वीडियो के अगले, अगले क्वेश्चन में। What is the term for the unwritten rules governing the distance between individuals in social interactions? What is the term for the unwritten rules? Unwritten rules के लिए की टर्म को क्या बोलते हैं जो यहाँ पर बताती है distance between individual in social interaction. जो यहाँ पे सोशल इंटरेक्शंस में इंडिविजुअल के डिस्टेंस बताती है कि सोशल इंटरेक्शन में इंडिविजुअल का कुछ यहाँ पे फासला रहता है, इंडिविजुअल वहाँ पे इंडिविजुअल सोशल इंटरेक्शन नहीं कर सकता है, मतलब सोशल इंटरेक्शन इंडिविजुअल नहीं कर सकता है, सिंपल क्वेश्चन का मतलब है, ठीक है। तो कौन से ऐसे अनरिटन रूल्स हैं जो ये चीज बताते हैं? हैप्टिक्स, प्रॉक्सिमिक्स, क्रोनिमिक्स, काइनेसिक्स, ठीक है। इसका जो आंसर है that is proxemics, option number B. Proxemics होता क्या है? प्रॉक्सिमिक्स एक ऐसी स्टडी है, study of personal space and unwritten rules, ठीक है। पर्सनल स्पेस की स्टडी है और अनरिटन रूल्स की स्टडी है जो यहाँ पर बताती है dictate the appropriate distance between, एक ऐसा डिस्टेंस रहता है इंडिविजुअल्स के बीच में, between individuals in social context, ठीक है। तो सोशल कंटेक्स्ट में सोशली इंडिविजुअल को कितना डिस्टेंस रखना चाहिए, ठीक है। मतलब डिस्टेंस का मतलब समझ रहे हैं ना कि ये नहीं कि यहाँ पे सोसाइटी है यहाँ पे ये रहेगा, इनके बीच इतना डिस्टेंस रहेगा, ये डिस्टेंस इसका मतलब ये वाला डिस्टेंस नहीं है, ठीक है। मतलब कि इसका मतलब सिंपली है कि उसको उस काम में कितना इंटरवीन करना चाहिए, ठीक है, उसको उस काम में कितना इंटरेस्ट लेना चाहिए, ये इसका मतलब है, उसे हम बोलते हैं प्रॉक्सीमिक्स, ठीक है। एक ऐसे अनरिटन रूल्स होते हैं जो बोलते हैं कि इंडिविजुअल का सोशल इंटरेक्शन इतना होना चाहिए, इतना नहीं होना चाहिए, ठीक। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा इस वीडियो का, that is which factor influences the establishment and reinforcement of social norms. तो कौन सा फैक्टर है जो ये बताता है कि इस्टेब्लिशमेंट और रीइंफोर्समेंट होनी चाहिए सोशल नॉर्म्स की? Genetic predisposition, cultural context, educational background या इकोनॉमिक स्टेटस। इसका जो आंसर है दैट इज कल्चरल कंटेक्स्ट। तो कल्चरल कंटेक्स्ट में अगर हम बात करें तो ये ऐसा फैक्टर है ये जो बताता है कि हमारे सोशल नॉर्म्स है उनको रीइंफोर्स किया जाना चाहिए, ठीक, as norms varies across cultural and society, क्योंकि जो नॉर्म्स हैं वो वेरी करते हैं, वो डिफरेंट होते हैं कल्चरल और सोसाइटी में अगर आप देखो, ठीक है, तो ये अलग ही यहाँ पर पाए जाते हैं। तो गाइज हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का। इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है which term refers to the set of behaviors or actions that are considered completely unaccept-, unacceptable within our society. ऐसी कौन सी टर्म है जो हमें ये बताती है एक सेट ऑफ बिहेवियर्स है या एक्शंस है, ठीक है, जिसको कंप्लीटली हमारी सोसाइटी में एक्सेप्ट नहीं किया जाता है। फोकवेज, मोर्स, टैबूज या कस्टम्स, ठीक है। इस क्वेश्चन का जो आंसर है that is option number C, taboos, ठीक है। टैबूज हमारी सोसाइटी में नहीं माने जाते हैं। टैबूज और स्ट्रॉन्ग, स्ट्रॉन्ग सोशल नॉर्म होते हैं जो प्रोहिबिट हमें कुछ एक्शंस करने से यहाँ पर ये मना कर देते हैं, आपने सोसाइटी में ये एक्शन नहीं करना है, क्योंकि ऑफन ड्यू टू मॉरल और सोसाइटल बिलीफ ये सोसाइटी ये चीज़ मानती है कि ये काम हमें नहीं करनी चाहिए, and their violation results in severe consequences. तो अगर आप इनको, अगर आप इनको वायलेट करोगे तो आपको बहुत ही सीवियर कॉन्सिक्वेंसेस यहाँ पे झेलने को मिलेंगे, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं टैबूज, तो इसको सोसाइटी में एक्सेप्ट नहीं किया जाता है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, what theory suggest that individuals conform to social norms to maintain a positive self concept and social identity. कौन सी ऐसी थ्योरी है जो हमें बताती है कि इंडिविजुअल को सोशल नॉर्म्स को कंफर्म करना चाहिए और एक पॉजिटिव सेल्फ कंसेप्ट मेंटेन करना चाहिए और एक सोशल आइडेंटिटी यहाँ पे मेंटेन करनी चाहिए? कौन सा ऐसा थ्योरी हमें ये बताती है? ऑप्शन है social identity theory, social exchange theory, social learning theory, cognitive dissonance theory, ठीक है। इस क्वेश्चन का जो आंसर है गाइज यहाँ पर that is social identity theory. Social identity theory क्या बताती है?
Proposes that individual conform, individual social norm को कंफर्म इसलिए करता है ताकि उसे वो उसे पॉजिटिव पॉजिटिव सोशल आइडेंटिटी को उसे मेंटेन करना होता है और सेंस ऑफ बिलोंगिंग एक ग्रुप के अंदर जो है सेंस ऑफ बिलोंगिंगनेस होनी चाहिए, ठीक है, अपनापन लगना चाहिए कि अपना ग्रुप है। तो ये हमें बोलती है सोशल आइडेंटिटी थ्योरी। तो गाइस देखिए इस वीडियो में कितनी थ्योरीज हमने कंप्लीट कर दी, सोशल आइडेंटिटी थ्योरी के बारे में जान लिया, सोशल एक्सचेंज थ्योरी के बारे में जान लिया। तो गाइस इसीलिए आपका जो है ना, आपका जो थियोरेटिकल पार्ट है, ठीक है, थियोरेटिकल पार्ट के साथ साथ आपके MCQs की बहुत ज़्यादा जरूरी रहते हैं आपके एग्जाम एग्जाम के लिए, ठीक। तो बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, which term describe the practice of judging another culture. कौन सी ऐसी टर्म है जो डिस्क्राइब करती है दूसरे के कल, कौन सी ऐसी प्रैक्टिस है दूसरे के कल्चर को जज करना based on the values and standard of one's own culture. अपने कल्चर के बेस पर दूसरे कल्चर को बताना कि मेरा कल्चर, तेरा कल्चर ऐसा है, मेरा कल्चर ऐसा है, ठीक है। उसे हम क्या बोलते हैं, कल्चरल रिलेटिविज्म, ठीक है, एथनोसेंट्रिज्म, मल्टीकल्चरलिज्म और एक्यू एक्कल्चरेशन, ठीक है। इसका जो आंसर है that is option number B, उसे हम बोलते हैं एथनोसेंट्रिज्म, ठीक है, सेंट्रिनिज्म नहीं, सॉरी, एथ्रो एथनोसेंट्रिज्म। एथनोसेंट्रिज्म इन्वॉल्व, इसमें ये चीज़ें रहती हैं कि आप दूसरे के कल्चर को ना जज करने लगते हो, उसे इवेलुएट करने लगते हो दूसरे कल्चर को। आप बोलते हो कि यार अपनी जो आपकी जो वैल्यूज स्टैंडर्ड है आपके अपने कल्चर के, तो उस पे उसके बेस पे आप दूसरे के कल्चर को उसके सवाल उठाने लगते हो, उसको इवेलुएट करने लगते हो, ठीक है। इससे क्या हो जाती है, इससे यहाँ पे बाइसिस और उन दोनों कल्चर्स के बीच में, उन दोनों कल्चर्स के बीच में यहाँ पे मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है। इसकी वजह से उसको हम बोलते हैं एथनो एथनोसेंट्रिज्म, ठीक है। बहुत सारे कंसेप्ट हमने इस वीडियो में क्लियर किए हैं मेरे अकॉर्डिंग। अगला क्वेश्चन है, वीडियो का last question, what is the term for the shared expectations about how individual should think, feel and behave in a social situation. कौन सी ऐसी टर्म है शेयर्ड एक्सपेक्टेशन के लिए अबाउट हाउ इंडिविजुअल, इसके बारे में कि इंडिविजुअल को किस तरह सोचना चाहिए, किस तरह फील करना चाहिए, किस तरह बिहेव करना चाहिए सोशल सिचुएशन में, उसे हम सोशल रोल्स बोलते हैं, कल्चरल स्क्रिप्ट बोलते हैं, कलेक्टिव कॉन्शियसनेस बोलते हैं और ग्रुप थिंक बोलते हैं। तो गाइस इसका जो आंसर है that is option number A, इसे हम कहते हैं सोशल रोल्स रेफर करता है to the shared expectations within a society about how individual in certain position और situations should think, feel and behave. एक इंडिविजुअल को आप किसी सिचुएशन में कैसे सोचना चाहिए, कैसे फील करना चाहिए और कैसे बिहेव करना चाहिए, यह हमें बोलते हैं हमारे सोशल रूल्स। तो गाइज ये थी हमारी आज की वीडियो। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो वीडियो को गाइज लाइक कीजिएगा, नहीं लगी है तो डिसलाइक कीजिएगा। डिसलाइक क्यों किया वो कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए। तो guys thank you, God bless you all, जय हिंद।